हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम क्लास टेन की एक्सरसाइज वन डी की क्वेश्चन नंबर फोर की वन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर की वन में दिया हुआ है prove that five minus two root three is an irrational number. हमें क्या प्रूव करना है कि five minus two root three एक इरेशनल नंबर है। तो फर्स्ट हमें इसे क्या मानना होगा, रैशनल नंबर मानना होगा। तो let five minus two root three is a rational number. First हमने इसे क्या माना है, रैशनल नंबर माना है। तो अगर ये रैशनल नंबर है तो ये किसके बराबर होगा, पी बाई क्यू के बराबर होगा। तो five minus two root three is equal to P by Q और Q not equal to zero. Rational number है माना है हमने, इसलिए ये कि इसके बराबर होगा पी बाई क्यू के बराबर होगा। लास्ट वीडियो में हमने ये डिस्कस किया है कि रैशनल नंबर क्या होती है। अगर आपको रैशनल नंबर के बारे में नॉलेज नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो मिल जाएगा रैशनल नंबर की, जो उसमें हमने प्रूव किया था कि root five is rational number. वो वीडियो देख लीजिए, रैशनल नंबर क्या होती है वो वीडियो क्लियर हो जाएगा वीडियो देखने के बाद, या वीडियो के आई बटन में भी ये वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। तो अगर हमने इसे रैशनल नंबर माना है तो क्या होगा, किसके बराबर होगा, पी बाई क्यू के बराबर होगा। तो five minus two root three is equal to P by Q और क्यू जो डिनोमिनेटर हो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो हमें क्या करना है, जो root 3 है root 3 को सिंगल रखना है, root 3 को सिंगल एक साइड करना है और बाकी जो नंबर है बाकी नंबरों को एक साइड करना है। तो हम क्या करेंगे, root 3 को जो लेफ्ट साइड है लेफ्ट साइड में रखेंगे और बाकी जो नंबर है उसको क्या करेंगे, राइट में ले जाएंगे। तो लेफ्ट में जो फाइव है वो प्लस में है, उसे हम क्या करेंगे, राइट में ले जाएंगे। तो राइट में ले जाने के बाद क्या होगा, माइनस फाइव होगा और लेफ्ट में क्या रहेगा, माइनस टू root 3। तो minus two root three is equal to P by Q minus five. जो फाइव है फाइव को हमने क्या किया है, राइट में ले गया है। राइट में ले जाने के बाद उसके बाद क्या करना है, जो root 3 के साथ माइनस टू है इंटू में, माइनस टू को भी हमें क्या करना है, राइट में ले जाना है। तो root 3 के साथ जो माइनस टू इंटू में है, तो अगर किसी भी नंबर इंटू में रहता है तो उसे अगर हम साइड चेंज करेंगे तो क्या होता है, डिवाइड होता है। तो माइनस जो टू रूट है, माइनस टू है, माइनस टू को अगर हम राइट में लेंगे तो क्या होगा, P minus P divide Q minus five उसके डिवाइड होगा माइनस टू। तो उसका जो माइनस टू है, माइनस टू को हमने क्या किया है, राइट में ले आया है। राइट में ले आने के बाद क्या होता है, डिवाइड होता है। तो उसके बाद जो लेफ्ट साइड में क्या रहती है, root three equal to P by Q minus five divide two. यहाँ पर देखिए जो root 3 है, root 3 है क्या नंबर है, इरेशनल नंबर है। Since root three is an irrational number, ये हमें पता है जो root 3 है, root 3 एक इरेशनल नंबर है। और जो राइट साइड में P by Q minus five divide root two, ये एक रैशनल नंबर है। क्योंकि कैसे पता चल गया रैशनल नंबर है, क्योंकि जो p बाई क्यू है ये एक रैशनल नंबर है और रैशनल नंबर के साथ, किसी भी रैशनल नंबर के साथ कोई भी नंबर आप चाहे इंटू करो, प्लस करो, डिवाइड करो, माइनस करो, जो भी करो, वो हमेशा रैशनल नंबर ही रहता है। तो p बाई क्यू एक रैशनल नंबर है, उसके साथ जो माइनस फाइव है डिवाइड में माइनस टू है वो भी एक रैशनल नंबर है और जो root 3 है एक इरेशनल नंबर है।
तो since root 3 is an irrational number और p by q minus five divide minus two is a rational number, ये एक रेशनल है और एक रेशनल है, तो ये नंबर कभी सेम हो सकता है क्या? कभी सेम नहीं हो सकता है, क्योंकि ये इरेशनल नंबर ये रेशनल नंबर है, कभी भी रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर इक्वल नहीं हो सकते हैं। तो root 3 is not equal to p by q minus five divide minus two, ये नॉट इक्वल टू है, क्योंकि एक तरफ रेशनल नंबर है और एक तरफ क्या है, इरेशनल नंबर है, तो ये रेशनल नंबर नहीं होगा। तो अगर रेशनल नंबर नहीं होगा तो क्या नंबर होगा, इरेशनल नंबर होगा। Hence five minus two root three is an irrational number, hence proof. ऐसे करके आप प्रूफ कर सकते हैं। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you.